दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 3 अप्रैल 2023 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं। सबसे पहली अपडेट यहाँ पर देख सकते हैं कि एक सौ तिरपन होम्योपैथिक शिक्षकों की सेवा समाप्त। राजकीय होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज अलीगढ़ समेत सूबे के 9 मेडिकल कॉलेज के एक सौ तिरपन संविदा शिक्षकों की सेवा समाप्त हो गई है। इससे मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहे लगभग 3500 बच्चों के साथ ही शिक्षकों का भविष्य भी अंधकार में जा चुका है। राजकीय होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज अलीगढ़ व गोरखपुर में पढ़ाई 2019 से शुरू हुई। बाकी के 7 कॉलेजों में सालों से जो कोर्स चल रहे हैं। अलीगढ़ होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज में शिक्षकों के कुल 24 स्थायी पद हैं। इनमें इन पदों पर शासन ने 12 महीने के संविदा शिक्षकों की तैनाती की थी और यहाँ पर अब संविदा शिक्षकों की सेवाएं समाप्त हो चुकी हैं। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो अध्ययनरत हैं, उनको इससे नुकसान होगा। तो फिलहाल यहाँ पर डेटा दिया गया है किन किन जिलों का क्या क्या हाल है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अलीगढ़, गोरखपुर, लखनऊ, प्रयागराज, गाजीपुर, आजमगढ़, अयोध्या, मुरादाबाद, कानपुर। कितने शिक्षक हैं, कितने संविदा पर हैं, कितने नियमित हैं, इसमें पूरा डाटा यहाँ पर दिया गया है। फिलहाल यहाँ पर लिखा है कि B H S M S के लगभग 3500 विद्यार्थियों का भविष्य अंधेरे में, 15 अप्रैल से जहाँ पर परीक्षाएं शुरू होनी है। यहाँ पर देखो अपडेट है कि स्टार्टअप ने 10 लाख नौकरियां दी, गोयल जी का कहना है। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने पिछले 9 वर्षों में भारत को दुनिया के तीसरे सबसे बड़े स्टार्टअप इकोसिस्टम में बदलने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूरदर्शी और दक्ष नेतृत्व की सराहना की। उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के साथ पंजीकृत 90,000 से अधिक स्टार्टअप ने प्रत्यक्ष रूप से 10 लाख नौकरियां यहां पर पैदा की हैं। तो ये कहना है पीयूष गोयल जी का कि स्टार्टअप में 10 लाख नौकरियां दी है। स्टार्टअप बहुत ही एक अच्छी चीज़ है, कहने का मतलब। चलिए बात करते हैं हम लोग अगली अपडेट के बारे में। तो यहाँ पर देखो अपडेट है कि वर्चुअल स्कूल में छात्रों को मिलेगी जेई और नीट की मुफ्त coaching. Delhi model virtual school में छात्रों को एक्सपर्ट जेई और नीट की तैयारी करने के लिए फ्री कोचिंग देंगे। नए सत्र में दिल्ली मॉडल वर्चुअल स्कूल में in demand job oriented courses को शामिल किया जाएगा। इसमें कोडिंग, डिजिटल मीडिया एवं डिजाइनिंग, फाइनेंस एवं अकाउंटिंग सहित अनेक कोर्स यहाँ पर शामिल रहेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर जेई और नीट की मुफ्त कोचिंग मिलेगी। इसके अलावा कई सारी सुविधाएं भी मिलेगी जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेंशन की गई हैं।
चलिए अगली अपडेट यहाँ पर है पीसीएस रिजल्ट को लेकर के। लिखा है 10 दिन में पीसीएस का अंतिम चयन परिणाम देने की तैयारी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग UppCS 2022 का अंतिम चयन परिणाम 10 दिनों में जारी करने की तैयारी में है। इंटरव्यू की प्रक्रिया 21 मार्च को पूरी हो चुकी है। इस बार आयोग संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा से पहले यूपीपीएससी का परिणाम देने की कवायद में है। ऐसा हुआ अगर तो आयोग के लिए बड़ी उपलब्धि होगी और सत्र भी पटरी पर आ जाएगा। पीसीएस के तीन सौ तिरासी पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा 12 जून 2022 को करवाई गई थी। प्रारंभिक परीक्षा से लेकर के इंटरव्यू तक की प्रक्रिया 10 महीने से पहले पूरी कर ली गई है। प्रारंभिक परीक्षा के लिए 6 लाख अभ्यर्थियों ने यहाँ पर फॉर्म भरा था। 27 जुलाई को परिणाम में पाँच हज़ार नौ सौ चौंसठ अभ्यर्थी यहाँ पर सफल घोषित किए गए थे। इसके बाद मुख्य परीक्षा के लिए 27 सितंबर से 1 अक्टूबर तक लखनऊ, प्रयागराज, गाजियाबाद में विभिन्न केंद्रों पर परीक्षा हुई। पीसीएस 2022 के मुख्य परीक्षा के लिए पाँच हज़ार सात सौ सत्तानवे अभ्यर्थी पंजीकृत हुए। इसमें से पाँच हज़ार दो सौ तीन अभ्यर्थी परीक्षा में सम्मिलित हुए। आयोग ने मुख्य परीक्षा का परिणाम 9 फरवरी 2023 को जारी किया था। इसमें एक हज़ार सत्तर अभ्यर्थियों को क्वालिफाई किया गया था। इसके बाद इंटरव्यू शुरू हुए, ठीक है, और इंटरव्यू यहाँ पर जो है वो 20 फरवरी से 21 मार्च तक आयोजित किए गए। आपको बताना चाहिए मुख्य परीक्षा का परिणाम घोषित होने से पहले 132 अभ्यर्थियों को तगड़ा झटका लग गया था, क्योंकि उनका अभ्यर्थन विभिन्न कारणों से निरस्त कर दिया गया था। तो आयोग के सूत्रों के अनुसार परिणाम जो है इसी हफ्ते जारी होने की संभावना है। जिन पदों में भर्ती होनी है उसे मुख्य रूप से एसडीएम के पद हैं, डिप्टी एसपी के पद हैं, बीडीओ के पद हैं, नायब तहसीलदार के पद हैं और बीएसए के पद हैं। हिंदुस्तान न्यूज़ की तरफ से साफ साफ बता दिया गया कि आपका परिणाम जो इसी हफ्ते जारी होने की संभावना है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग दूसरी अपडेट के बारे में। यहाँ पर देखो अपडेट है कि यूपी बोर्ड कोर्स में कटौती से नीट जेई की तैयारी पर पड़ेगा असर। S C R T, N C R T की ओर से शैक्षिक दो हज़ार तेईस चौबीस के पाठ्यक्रम में कटौती की गई है। इसका असर छात्र छात्राओं के मेडिकल और इंजीनियरिंग समेत अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी पर भी पड़ेगा। सीबीएसई और यूपी बोर्ड के छात्र छात्राओं की बारहवीं में रसायन विज्ञान की किताब से छः अध्यायों यहाँ पर चैप्टर के नाम दिए गए, इनको दैनिक जीवन में रसायन से हटा दिया गया। मतलब एनसीईआरटी ने सिलेबस घटा दिया है, इस वजह से यूपी बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड की किताबों से भी सिलेबस कम हो गया है और इसका असर तैयारी करने वाले छात्रों पर बेसिक रूप से पड़ेगा जो कि जेई और नीट की तैयारी कर रहे हैं। तो फिलहाल यहाँ पर जो जो इस बार कई सारे जो चैप्टर्स हैं वो कम किए गए हैं, जिसका असर यहाँ पर देखने को मिलेगा।
कोविड को लेकर के एक बार अपडेट है, कल के समाचार पत्रों में दिया था कि कोविड जो थोड़ा सा फिर बढ़ने लगा, जिसको लेकर के आज के समाचार पत्रों में बताया गया है कि कोविड से घबराने की ज़रूरत नहीं है। प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि कोविड से घबराने की ज़रूरत नहीं है, अन्य प्रदेशों की तुलना में उत्तर प्रदेश में संक्रमण बहुत कम है। सर्किट हाउस में रविवार को विभागीय समीक्षा बैठक के बाद उप मुख्यमंत्री ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि प्रदेश के अस्पतालों में इलाज का पुख्ता इंतजाम है, सर्दी खांसी की शिकायतें अधिक हैं, संक्रमण के संदेह पर घर में इलाज करें, तीन दिन में संक्रमित ठीक हो रहे हैं। तो ये इनका कहना है। आपको बताना चाहेंगे, अगर आप पीसीएस 2023 के लिए आवेदन करना चाह रहे हैं तो आज आवेदन करने की अंतिम डेट है। आज हर हाल में आप लोग आवेदन कर देना। तीन मार्च से आवेदन की प्रक्रिया, सॉरी चार मार्च से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हुई थी और इसके लिए आज तीन अप्रैल आवेदन करने की अंतिम डेट है, ठीक है। और छः अप्रैल तक फीस जमा करके यहाँ पर फाइनल सबमिट आप लोग कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण वैकेंसी के बारे में। तो पीजीटी की दो हज़ार एक सौ सैंतीस नियुक्तियाँ होंगी। ये अपडेट यहाँ पर जेएसएससी की तरफ से यानी झारखंड में पीजीटी की भर्तियों का विज्ञापन जारी हुआ है, उसी के बारे में यहाँ पर अपडेट के दो हज़ार एक सौ सैंतीस पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी और अच्छे अच्छे यहाँ पर पद हैं पीजीटी में। यहाँ पर पदों की संख्या देख सकते हैं, सब ज़्यादातर डेढ़ सौ दो सौ के आसपास पद हर विषय में यहाँ पर हैं। और इसके लिए जो आवेदन प्रक्रिया है पाँच अप्रैल यानी दो दिन बाद ही शुरू हो रही है और यहाँ पर चार मई आवेदन करने की लास्ट डेट रहेगी। इस तारीख तक आप आवेदन कर सकते हैं। किसी भी राज्य के अभ्यर्थी आप हैं, यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन प्लस बीएड की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है, मिस मत करिएगा। इसमें आवेदन के लिए जैसे ही पोर्टल खुलेगा तो आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। ये आवेदन फॉर्म हमारी website government job centre dot com पर अवेलेबल है, वहाँ से जाकर के आप लोग अभी से नोटिफिकेशन वगैरह चेकआउट कर सकते हो, अन्य डिटेल चेकआउट कर सकते हैं। लिंक एक्टिवेट होने के बाद आवेदन भी आप लोग वहीं से कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।